नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। साथियों, आज हम Reet भर्ती 2021 के लिए psychology का पेपर नंबर 39 हल करने वाले हैं। देखिए, इसके पहले मैंने हिंदी का टेस्ट अपलोड किया है, बहुत ही शानदार पेपर है 30 प्रश्नों का, उसको जरूर देखिएगा अगर नहीं देखा है तो। आज का ये सेकंड टेस्ट है, शाम को आपके पर्यावरण का टेस्ट आज आ जाएगा। कल मैंने पूरा ही पेपर डाल दिया था तो फिर अलग से पर्यावरण का नहीं डाला था। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न संख्या एक क्या पूछा जा रहा है प्रश्न नंबर एक में, किशोरावस्था में संज्ञानात्मक विकास की विशेषता है कार्यों की गति में वृद्धि, घनिष्ठ मित्रता में वृद्धि, सामाजिक जागरूकता में वृद्धि, तर्क के साथ समस्याओं के समाधान की योग्यता में वृद्धि। तो बताइए प्रश्न संख्या एक में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। देख लीजिए अच्छे से प्रश्न को और सही विकल्प का चुनाव करो साथियों। तो चलिए पहले क्वेश्चन का सही आंसर देखते हैं, कौन सा विकल्प आपका इसमें सही है। विकल्प नंबर चार, तर्क के साथ समस्याओं के समाधान की योग्यता में वृद्धि। क्योंकि समस्याओं का समाधान करना, तर्क देना, ये चीज़ें संज्ञानात्मक विकास में आती है। कार्यों की गति में वृद्धि जो है ये आपके संज्ञानात्मक में नहीं आती है, बल्कि ये तो पेशीय विकास में, पेशीय विकास कह दो या फिर शारीरिक विकास भी कह सकते हैं साथियों। घनिष्ठ मित्रता में वृद्धि और सामाजिक जागरूकता में वृद्धि दोनों ही सामाजिक विकास के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ओनली चौथा ही विकल्प आपके प्रश्न नंबर एक में सही है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न नंबर दो को। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। आपके दूसरा प्रश्न, निम्न में से कौन सी तकनीक व्यक्ति के संवेगों को नियंत्रित करने में सहायक नहीं है? दमन, प्रतिस्थापन, पृथक्करण और प्रतिगमन। तो देखो भाई, संवेगों को नियंत्रित करने में तो कौन सी तकनीक यहाँ पर सहायक नहीं होगी। अच्छे से विकल्पों को देख लीजिए और इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए साथियों, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न संख्या दो में सही रहेगा। तो देखो प्रश्न संख्या दो में जो आपके सही आंसर है तो प्रथम विकल्प सही रहेगा दमन वाला। क्यों? क्योंकि दमन में हम क्या करते हैं, संवेगों को दबा देते हैं। अब संवेगों को दबा दिया है तो वापस बाहर आ जाएंगे, क्योंकि यूं थोड़ी है कि दबा दिया तो वो दबे ही रहेंगे, बाहर तो आएंगे कभी ना कभी, और कभी ना कभी क्या परिस्थिति जैसे ही सामने आई तुरंत वो बाहर आ जाते हैं। लेकिन प्रतिस्थापन, प्रतिगमन, पृथक्करण, इनमें क्या होता है साथियों, संवेगों को दबाया नहीं जाता है, या तो हम वहाँ से अलग हो जाते हैं पृथक्करण या प्रतिस्थापन, या फिर प्रतिगमन। तो प्रतिगमन में हम क्या कर देते हैं साथियों, प्रतिगमन में हम पूर्व की अवस्था में लौट जाते हैं, तो मतलब वो संवेग है उनको बाहर निकाल दिया जाता है दूसरे, तीसरे, चौथे विकल्प में, लेकिन पहले में ऐसा नहीं होता है, इसलिए प्रथम विकल्प आपके सही है प्रश्न संख्या दो में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीन पे आते हैं।
तो साथियों, प्रश्न नंबर तीन है आपके, तर्कना के संबंध में असत्य कथन है। तर्कना एक प्रकार का स्वली चिंतन है। व्यक्ति तर्कना के माध्यम से चिंतन को क्रमबद्ध करता है। इसके माध्यम से व्यक्ति तर्क वितर्क करता है और समस्या समाधान के लिए व्यक्ति को तर्क की आवश्यकता होती है। तो देखो, प्रश्न संख्या तीन में क्या पूछा जा रहा है, असत्य कथन तर्कना के बारे में। तो साथियों, चौथा कथन क्या कह रहा है, समस्या समाधान के लिए व्यक्ति को तर्क की आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही है, हम जब कोई समस्या समाधान करते हैं तो इसके लिए हमें तर्क की आवश्यकता होती है, ये तो सही है। इसके माध्यम से व्यक्ति तर्क वितर्क भी करते हैं, ये भी सही है। व्यक्ति तर्कना के माध्यम से चिंतन को क्रमबद्ध करता है, ये भी सही है। लेकिन जो प्रथम विकल्प है कि भाई तर्कना एक प्रकार का स्वली चिंतन है, साथियों ये एक असत्य कथन है, क्योंकि तर्कना स्वली चिंतन नहीं है बल्कि वास्तविक चिंतन होता है। स्वली चिंतन का संबंध तो किससे होता है, कल्पनाओं और इच्छाओं से। इसलिए प्रथम विकल्प आपके असत्य कथन रहेगा, तो प्रथम विकल्प आपके राइट आंसर है प्रश्न नंबर तीन में। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या चार की ओर। प्रश्न संख्या चार है, ये देखिएगा, किसको प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया माना गया है? शिक्षण, अधिगम, अभिप्रेरणा और निर्देश। तो भाई व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया, प्रशिक्षण और अभ्यास के कारण व्यवहार में जो परिवर्तन होते हैं उसको हम अधिगम के नाम से जानते हैं साथियों। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न नंबर चार में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पाँच पे आते हैं, तो पांचवें क्वेश्चन को देख लेंगे आपके प्रश्न संख्या पाँच। प्रत्येक अधिगमकर्ता एक समान रास्ते का अनुसरण करता है जिसको कहा जाता है रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन, शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन, रेखीय व शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन और अवरोही अभिकर्मित अनुदेशन। तो 30 प्रश्नों में से 25 प्रश्न अगर आप कर देते हो psychology के इस test में तो भैया आपका स्कोर बहुत ही अच्छा है। देखिए, वह अभिकर्मित अनुदेशन का प्रकार जिसमें प्रत्येक अधिगमकर्ता, प्रत्येक सीखने वाला एक समान रास्ते का अनुसरण करे, तो एक समान रास्ता किसमें बताया जाता है, रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन में बताया जाता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर पाँच में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छः पे आते हैं, तो चलिए छठे क्वेश्चन को देखते हैं। एक आकलन विधि जिसमें विद्यार्थियों को अपने प्रदर्शन पर सही अवसर पर प्रतिपुष्टि दी जाती है, इकाई या विषय के अंत में नहीं, उसे कहते हैं अधिगम के रूप में आकलन, अधिगम का आकलन, अधिगम हेतु आकलन और इनमें से सभी। तो प्रश्न संख्या छः में कौन सा विकल्प सही रहेगा, देख लीजिए छठे क्वेश्चन को भी अच्छी तरह से और समझ करके इस प्रश्न का सही उत्तर दीजिएगा साथियों। तो चलिए आंसर देखते हैं कि भाई आपका जो ए, कौन सा विकल्प है वो सही है। तो विकल्प नंबर आपका तीन सही है, अधिगम हेतु आकलन। क्यों है? क्योंकि एक आकलन विधि, ठीक है, मतलब आकलन की कोई विधि है जिसमें क्या किया जा रहा है, विद्यार्थियों को अपने प्रदर्शन पर सही अवसर पर प्रतिपुष्टि दी जाती है, मतलब कोई कार्य उनसे कराया जाता है, छात्र उसका प्रदर्शन करते हैं, अगर वो कार्य वो सही करते हैं बीच बीच में, ठीक है, वो कार्य सही कर रहे हैं तो उसकी प्रतिपुष्टि दी जाती है, ठीक है। प्रतिपुष्टि मतलब फीडबैक दिया जाता है कि हाँ आपका कार्य अच्छा है, आपको ऐसा करना है वैसा करना है, मतलब अभी कार्य पूरा हुआ नहीं है तो अधिगम का आकलन नहीं होगा, अधिगम के रूप में आकलन नहीं होगा, अधिगम हेतु अधिगम कराने के लिए आकलन किया जा रहा है साथियों। वो थर्ड विकल्प आपके प्रश्न संख्या छः में सही है। अधिगम का आकलन तो अधिगम के बाद में किया जाता है और यहाँ पर तो बीच बीच में प्रतिपुष्टि दे रहे हैं, इसलिए थर्ड विकल्प ही छठे क्वेश्चन में सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात पर। सातवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आवश्यकता बचपन की शारीरिक अवस्था नहीं है, अंतर्नोद आवश्यकता का मनोवैज्ञानिक परिणाम है, आवश्यकता व अंतर्नोद समान नहीं समानांतर है, और मूल प्रवृत्तियां आंतरिक जैविक बल है। तो भैया सही कथन की अगर हम बात करें तो आपके विकल्प नंबर एक जो है वो यहाँ सही कथन नहीं है, क्योंकि क्या पूछ रहा है, सही कथन नहीं है। कौन सा कथन सही नहीं है? देखो क्या कह रहा है प्रथम विकल्प, आवश्यकता बचपन की शारीरिक अवस्था नहीं है। भाई आवश्यकता बचपन की क्या सभी अवस्थाओं की विशेषता होती है शारीरिक, इसलिए प्रथम विकल्प सही है आपका आंसर। बाकी दूसरा, तीसरा जो चौथा विकल्प है ये कथन क्या है, सही है साथियों, और आपको क्या देखना था, सही नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या आठ पर। आठवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या आठ क्या पूछा जा रहा है आपसे प्रश्न नंबर आठ में, ये देखिएगा। अभिप्रेरणा के संदर्भ में सही क्रम इंगित कीजिए। आवश्यकता, प्रोत्साहन, उपलब्धि, प्रोत्साहन, आवश्यकता, प्रणोद, आवश्यकता, प्रो, प्रणोद, प्रोत्साहन, आवश्यकता, प्रणोद और उपलब्धि। तो यहाँ पर अगर हम देखें अभिप्रेरणा के बारे में, तो अभिप्रेरणा किस प्रकार चलती है साथियों? सबसे पहले इसमें आती है आवश्यकता। आवश्यकता के बाद में इसमें प्रणोद आता है, मतलब जो हमें उद्दीपक की तरफ ले जाता है जिसके लिए हम क्रिया करते हैं, तो ये प्रणोद है। इसके बाद में उपलब्धि नहीं होता है, प्रोत्साहन होता है। प्रोत्साहन के दो या फिर लक्ष्य भी इसको कहा जाता है साथियों। उपलब्धि अभिप्रेरणा का तत्व या घटक नहीं होता है, इसलिए चौथा विकल्प गलत है, पहला विकल्प गलत है, दूसरे में तो क्रम ही गलत दे दिया। थर्ड विकल्प आपके आंसर रहेगा प्रश्न नंबर आठ में। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या नौ पर। नौवां क्वेश्चन देखेंगे साथियों। आपके प्रश्न संख्या नौ है, इनमें से इनमें से कौन बाल विकास के सिद्धांतों के संबंध में असत्य है? असत्य कथन देखना है साथियों। विकास परिपक्वता और अधिगम पर निर्भर करता है, विकास विशिष्टता से सामान्यता की ओर बढ़ता है, विकास सरलता से जटिलता की ओर बढ़ता है और विकास ऊंचे से नीचे की ओर बढ़ता है। तो साथियों प्रश्न संख्या नौ की अगर हम बात करें, बाल विकास के जो सिद्धांत है इसमें बताया गया है कि विकास परिपक्वता और अधिगम पर निर्भर करता है, विकास ऊंचे से नीचे की ओर जाता है, विकास सरलता से जटिलता की ओर बढ़ता है। लेकिन यहाँ पर जो दूसरा विकल्प है, विकास विशिष्टता से सामान्यता की ओर बढ़ता है, तो ये कथन यहाँ पर क्या है साथियों, गलत है, क्योंकि विकास। तो इस प्रकार से प्रश्न संख्या नौ में जो दूसरा विकल्प है ये विकास के सिद्धांतों के संबंध में एक असत्य कथन है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या दस पर, दसवां क्वेश्चन देखते हैं। आपके प्रश्न संख्या दस है, ईक्यू एवं आईक्यू उदाहरण है, प्राप्त व प्रदत्त, मानक प्रदत्त, निकाले गए प्रदत्त और व्यक्तिगत प्रदत्त। तो भाई ईक्यू का नाम सभी ने सुना होगा, आईक्यू का नाम सभी ने सुना होगा। एक का संबंध संवेगात्मक बुद्धि से है, एक का संबंध बुद्धि से है। तो साथियों जो दोनों हैं, दोनों ही मानक प्रदत्त के ये उदाहरण हैं, मतलब माने हुए प्रदत्त है ये। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न संख्या दस में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह पर। तो चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन को देखेंगे। निम्न में से प्रश्नावली व्यक्तित्व परीक्षण में कौन सी विधि है? प्रक्षेपी, अर्ध प्रक्षेपी, अप्रक्षेपी और व्यक्तिगत विधि। तो भाई जो प्रक्षेपी विधि होती है ये व्यक्ति के अचेतन मन का अध्ययन करती है, और यहाँ प्रश्नावली में ऐसा नहीं होता है, ये एक व्यक्तिगत विधि है साथियों। विकल्प नंबर आपका चार सही है ग्यारहवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बारह की ओर। तो साथियों प्रश्न संख्या बारह को देखेंगे। आपके बारहवें क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है बारहवें प्रश्न में, ये देखिएगा। प्रश्न संख्या बारह है, सबलीकरण है। सबलीकरण के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो पहला विकल्प देखिएगा, उद्दीपक जो उस अनुक्रिया की आवृत्ति को बढ़ाता है, उद्दीपक जो उसकी आवृत्ति को कम करता है, उद्दीपक जो उस अनुक्रिया की आवृत्ति को बढ़ाता है अथवा कम करता है, और उद्दीपक जो उस अनुक्रिया की आवृत्ति को न तो कम करता है न बढ़ाता है। तो भाई सबलीकरण का अर्थ यहाँ पर किससे लिया जाएगा? सबलीकरण मतलब रीइंफोर्समेंट ही कहलाता है पुनर्बलन। तो साथियों पुनर्बलन में अनुक्रिया को कम नहीं किया जाता है बल्कि बढ़ाया जाता है, इसलिए दूसरा और तीसरा विकल्प गलत है। आपके यहाँ पर जो प्रथम विकल्प है यही आपका सही आंसर है साथियों। तो, तो चलिए तेरहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। अच्छा, इस प्रश्न में अगर डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो, बट सबलीकरण का मतलब तो आप भी समझ सकते हो, अनुक्रिया को कम करने के लिए थोड़ी किया जाता है साथियों, सबलीकरण बढ़ाने के लिए किया जाता है, इसलिए यहाँ ओनली प्रथम विकल्प ही आपके सही माना जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या चौदह तेरह की ओर। तेरहवां क्वेश्चन देख लेते हैं। रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है हिंसा से निपटने में, थकान से निपटने में, दबाव से निपटने में और अजनबियों से निपटने में। तो भाई जो रक्षा तंत्र हमारा होता है, जो रक्षात्मक युक्तियां हमारी प्रयोग में लाई जाती है, ये किसमें सहायता करती है? हमें दबाव से निपटने में हमारी सहायता करती है। विकल्प नंबर आपका दो सही है तेरहवें प्रश्न में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या चौदह की ओर। तो चलिए चौदहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। दिवा स्वप्न, डे ड्रीमिंग जिसको हम कहते हैं, फैंटेसी के दो, दिवा स्वप्न के दो, कल्पना अंतरण, मन तरंग एक ही चीज है।
की प्रवृत्ति अत्यधिक पाई जाती है? अपराधी बालकों में, सामान्य बालक में, बहिर्मुखी बालकों में और रचनात्मक बालक में। तो साथियों जो दिवा स्वप्न की प्रवृत्ति है, डे ड्रीमिंग जिसको हम कहते हैं, ये सबसे ज़्यादा किन बालकों में पाई जाती है? जो अपराधी प्रवृत्ति के बालक होते हैं, क्योंकि वो डे ड्रीमिंग दिन में ऐसे ऐसे सपने देखते हैं, ठीक है, मतलब ऐसे ऐसे सपने जो उनको अपराध करने पर विवश कर देते हैं। जो अपराधी प्रवृत्ति के बालक होते हैं ज़्यादातर ये प्रवृत्ति उन बालकों में ही पाई जाती है। तो विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर चौदह में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पंद्रह पे आते हैं। तो पंद्रहवें क्वेश्चन को देखेंगे, निम्न में से किस लक्षण को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता है? व्यवहार का अध्ययन सीखना है, अनअधिगम भी सीखने का हिस्सा है, सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है, और सीखना कुछ ऐसी चीज़ है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप घटित होती है। तो भैया कौन सा विकल्प आपके इसमें सही रहेगा प्रश्न नंबर पंद्रह में? देख लीजिए अच्छी तरह से विकल्पों को और फिर सही विकल्प का चुनाव कर लीजिएगा। तो पंद्रहवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो है व्यवहार का अध्ययन सीखना है। तो व्यवहार के अध्ययन को सीखना नहीं कहते हैं, व्यवहार का अध्ययन करना थोड़ी सीखना होता है साथियों। मान लो व्यवहार करने से कोई अपन व्यवहार करते हैं, उससे जो व्यवहार में परिवर्तन आता है वो होता है ना सीखना। अध्ययन करने से ही क्या सीखना हो जाएगा? नहीं होगा। तो प्रथम विकल्प आपके प्रश्न पंद्रह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह। तो चलिए आगे बढ़ते हैं सोलहवें क्वेश्चन की ओर। आपके प्रश्न संख्या सोलह आपसे क्या पूछ रहा है देखिएगा। हल का सिद्धांत किस प्रक्रिया से संबंधित है? सीखने की व्याख्या से, सीखने की व्याख्या के सबलीकरण से, ध्येय कर्मारोह से और सीखने की पुनर्व्याख्या से। तो भाई हल ने कौन सा सिद्धांत दिया है साथियों? सबलीकरण वाला सिद्धांत दिया है, स्किनर ने क्रिया प्रसूत अनुबंधन वाला दिया है। तो यहाँ पर आपका जो विकल्प नंबर दो है ये आपके सोलहवें क्वेश्चन में सही आंसर है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सत्रह की ओर। सत्रहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं साथियों। आपके यहाँ कौन सा विकल्प सही है? दूसरा विकल्प सही है, सब सीखने की व्याख्या। तो साथियों सत्रहवें क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है, एक बालक की संज्ञानात्मक शक्तियाँ जैसे कल्पना शक्ति, शक्ति बुद्धि, निर्णय लेने की क्षमता आदि के संबंध में बालक के शारीरिक विकास से संबंध है, बालक के सामाजिक विकास से संबंधित है, बालक के सर्वांगीण विकास से संबंधित है और बालक के मानसिक विकास से संबंधित है। तो बताइए प्रश्न नंबर सत्रह में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। तो इसमें कुछ चीज़ें दे रखी है जिसके माध्यम से हम इस क्वेश्चन का आंसर आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि संज्ञानात्मक शक्ति, कल्पना शक्ति, निर्णय लेना, तो साथियों ये सामाजिक शारीरिक सर्वांगीण नहीं बल्कि ये मानसिक विकास से संबंधित है। चौथा विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर अट्ठारह पर। तो अठारहवां क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा कथन गलत नहीं है? क्रियात्मक अनुसंधान के परिणामों को सामान्यीकृत नहीं किया जा सकता है। गलत नहीं है ये देखना है, ठीक है। क्रियात्मक अनुसंधान के परिणामों को सामान्यीकृत किया जा सकता है।
क्रियात्मक अनुसंधान के परिणाम पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। क्रियात्मक अनुसंधान के परिणाम हमेशा वैध होते हैं। तो भैया गलत नहीं है का मतलब क्या हुआ? गलत नहीं है मतलब जो सही कथन है। तो सही कथन कौन सा है? पहली चीज, क्रियात्मक अनुसंधान के परिणाम पर विश्वास नहीं कर सकते हो क्या? कर तो सकते हैं, विश्वास तो कर सकते हैं, तो ये तो गलत नहीं है भाई। ये तो क्या है साथियों, मतलब गलत नहीं है मतलब सही है। गलत नहीं है का मतलब सही है, तो ये क्या सही है? नहीं है साथियों, ये सही नहीं है। क्रियात्मक अनुसंधान के परिणाम हमेशा वैध होते हैं, हमेशा वैध होते हैं ऐसा भी जरूरी नहीं है, इसलिए ये भी गलत हो गया। क्रियात्मक अनुसंधान के परिणामों को सामान्यीकृत किया जा सकता नहीं किया जा सकता, तो दो चीज़ें हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर एक, क्रियात्मक अनुसंधान के परिणामों को सामान्यीकृत नहीं किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि सामान्यीकृत हम किसको करते हैं? जो परीक्षण मानक होते हैं, और ये मानक नहीं होता है, ये वैज्ञानिक परीक्षण नहीं है, वैज्ञानिक विश्लेषण इसमें नहीं किया जाता है। इसलिए प्रथम विकल्प आपके अठारहवें क्वेश्चन में सही है, क्योंकि ये कथन गलत नहीं है। अठारहवें में क्रियात्मक अनुसंधान के परिणामों को आप सामान्यीकृत नहीं कर सकते हो, ये एकदम सही कथन है, ये गलत नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर उन्नीस पर। प्रथम विकल्प यहाँ सही है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, अधिगम एक प्रविधि है तथ्यों को याद करने की, पाठ्यपुस्तक में दिए गए विषय को याद करने की, अनुभव द्वारा अर्थ निर्माण की और परीक्षा की तैयारी की। तो भाई अधिगम परीक्षा की तैयारी नहीं है, तथ्यों को याद करना अधिगम नहीं है, पाठ्यपुस्तक में दिए गए विषय को याद करना नहीं है, बल्कि अनुभव द्वारा अर्थ का निर्माण करना, अनुभव द्वारा, ठीक है, सीख करके, तो साथियों वही अधिगम कहलाता है। विकल्प तीन सही है प्रश्न नंबर उन्नीस में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बीस पे आते हैं। तो तो साथियों बीसवें नंबर का प्रश्न है आपके, निम्न में से कौन सी अधिगम की विशेषता नहीं है? ठीक है, पढ़ ले अच्छे से प्रश्न को। अब विकल्प को देखेंगे। अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, अधिगम एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है, अधिगम उचित समायोजन में सहायक है और अधिगम नवीन ज्ञान का अर्जन मात्र है। कौन सा विकल्प आपके यहाँ अधिगम की विशेषता में नहीं आएगा? सही आंसर का चुनाव करो। तो देखो बीसवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर चार, अधिगम नवीन ज्ञान का अर्जन मात्र है। ये अधिगम की विशेषताओं में नहीं आता है साथियों, क्योंकि नवीन ज्ञान मात्र, ज्ञान मात्र का अर्जन करना ही अधिगम नहीं कहलाता है। अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया मानी जाती है, सार्वभौमिक सभी जगह होती है, उचित समायोजन में सहायक है। ये तीनों चीज़ों, चीज़ें तो सही है, लेकिन चौथा विकल्प जो है ये गलत है अधिगम के बारे में, इसलिए विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न बीस में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या इक्कीस पर। तो इक्कीसवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, विकास बहुआयामी होता है, विकास की दर सभी संस्कृतियों के में सभी के लिए समान होती है, विकास केवल विद्यालय में होने वाले अधिगम से ही होता है और विकास किशोरावस्था में ही होता है। तो सही कथन की बात करें विकास के संदर्भ में, कौन सा कथन आपको सही लग रहा है 21वें प्रश्न में? साथियों राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, विकास बहुआयामी होते हैं। ये विकल्प आपका विकास के बारे में बिल्कुल सही है, लेकिन बाकी के जो तीन विकल्प है, दूसरा क्या कह रहा है, विकास की दर सभी संस्कृतियों में सभी के लिए समान होती है, तो गलत है ये। अलग-अलग संस्कृतियों में विकास की दर अलग-अलग होती है, इसलिए ये आपके गलत हो गया। विकास केवल विद्यालय में होने वाले अधिगम से ही होता है, तो विद्यालय एवं विद्यालय के बाहर दोनों चीज़ें आ जाती है इसमें, ये भी गलत हो गया। विकास किशोरावस्था में ही होता है, तो बाल्यावस्था, शैशवावस्था, प्रौढ़ावस्था, इनमें भी तो होता है साथियों, इसलिए ये भी गलत हो गया। तो ओनली प्रथम विकल्प आपके इक्कीसवें में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 22 को देखेंगे। निम्न में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है? उन्हें कार्य करने में आनंद आता है, वे कार्य करते समय उच्च स्तर की ऊर्जा प्रदर्शित करते हैं, वे चुनौती भरे कार्यों को पसंद करते हैं और वे हमेशा सफल होते हैं। तो जो बच्चा आंतरिक रूप से अभिप्रेरित है तो बिल्कुल उसे कार्य करने में आनंद आएगा जिस कार्य को वो कर रहा है। वो कार्य करते समय भी उच्च स्तर की ऊर्जा प्रदर्शित करते हैं, मतलब ऐसा नहीं लगता है कि थके थके से है, ऐसा नहीं लगता है जो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होते हैं। चुनौती भरे कार्य को पसंद, पसंद वो करते हैं करना, लेकिन वे हमेशा सफल होते हैं ऐसा ज़रूरी नहीं है। अभिप्रेरित होने के बाद में भी असफलता मिल जाती है कई बार, भले ही हम आंतरिक रूप से अभिप्रेरित है। ठीक है, हमेशा ये गलत आ गया ना, वे सफल होते हैं, सफल तो होते हैं, लेकिन हमेशा ये शब्द गलत है, इसलिए चौथा विकल्प आपके प्रश्न 22 में सही है साथियों। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 23 पर। तो तेईसवां क्वेश्चन देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर 23। अशिक्षित व्यक्तियों की मानसिक योग्यता को मापने के लिए कौन सा बुद्धि परीक्षण का उपयोग किया जाता है? क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण, शाब्दिक बुद्धि परीक्षण, संस्कृति युक्त परीक्षण और सामाजिक परीक्षण। तो जो अशिक्षित व्यक्ति होते हैं, अशिक्षित मतलब बिना पढ़े लिखे, ठीक है, अब इनकी मानसिक योग्यता को मापना है। भाई मानसिक योग्यता, सामाजिक योग्यता, नैतिक योग्यता, शारीरिक योग्यता, अलग-अलग क्षेत्र की अलग-अलग योग्यताएं होती है। तो इसके लिए हम कौन से बुद्धि परीक्षणों का उपयोग करेंगे? क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण का, क्योंकि साथियों शाब्दिक बुद्धि परीक्षण तो शिक्षित व्यक्तियों के लिए होते हैं और यहाँ पूछा क्या है, अशिक्षित व्यक्ति, इसलिए प्रथम विकल्प 23 में सही है। कौन सा? प्रथम विकल्प साथियों। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 24 पर, चौबीसवां क्वेश्चन देखेंगे।
वह कथन जो वैयक्तिक भिन्नता के संदर्भ में सत्य नहीं है वह है व्यक्ति विशेष प्रकार से भिन्न होते हैं, व्यक्ति विशेष कोटि से भिन्न होते हैं, व्यक्ति विशेष प्रकार व विशेष कोटि से भिन्न होते हैं और व्यक्ति न तो विशेष प्रकार से भिन्न होता है और न विशेष कोटि से। तो भाई वैयक्तिक विभिन्नता के बारे में जो सत्य कथन नहीं है वो है आपके विकल्प नंबर चार, व्यक्ति न तो विशेष प्रकार से भिन्न होता है और न ही विशेष कोटि से। ये एक सत्य कथन नहीं है, ये कैसा कथन है? असत्य कथन है साथियों, क्योंकि भिन्नता तो पाई जाती है। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न 24 में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 25 की ओर। तो 25वां क्वेश्चन देख लेते हैं। अहम निर्देशित होता है सुख के सिद्धांत द्वारा, वास्तविकता के सिद्धांत द्वारा, आदर्शवादी सिद्धांत द्वारा और सामान्य सिद्धांत द्वारा। तो भाई id ego super ego, id मतलब इदम, ईगो मतलब अहम, सुपर ईगो मतलब परम अहम। सबने अच्छी तरह से पढ़ रखा होगा, अब तो लास्ट टाइम चल रहा है तो सभी को ये चीज़ें तो नॉर्मली याद ही है। तो भाई अहम का जो सिद्धांत है ये किसके द्वारा निर्धारित होता, निर-, निर्देशित होता है? वास्तविकता के सिद्धांत द्वारा। मतलब जो चीज़ें रियलिटी वास्तविक दुनिया में होती है अहम उससे चलता है। जो सुख के सिद्धांत द्वारा नि-, अ, सुख का जो सिद्धांत है ये इड से संबंधित है इसका। तो जो इड है ये किससे निर्देशित होता है? सुख के सिद्धांत से। जो आदर्शवादी सिद्धांत है तो साथियों जो देवीय, अ, व्यक्तित्व जिनका होता है, देवताओं के समान नैतिकता ज़्यादा पाई जाती है, लोभ लालच नहीं पाया जाता है, तो वो आदर्शवादी सिद्धांत द्वारा सिद्धा-, अ, निर-, निर्देशित होता है। कौन होता है? Super ego. विकल्प आपका दो सही है पच्चीसवें में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 26 पे आते हैं। संज्ञानात्मक मानचित्र के प्रतिपादक कौन है? Joseph D Novak, Robert Gagne, Tolman और जीन पियाजे। तो भैया संज्ञानात्मक मानचित्र के बारे में आपसे पूछा है, संज्ञानात्मक मानचित्र के प्रतिपादक इनमें से कौन है साथियों? विकल्प नंबर आपका तीन सही है, एडवर्ड टेस चेल, जो एडवर्ड चेस टोलमैन है, इनके द्वारा ही संज्ञानात्मक मानचित्र का प्रतिपादन किया गया था। थर्ड विकल्प आपके छब्बीसवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 27 पे आते हैं। तो सत्ताईसवां क्वेश्चन, अवचेतन से प्रयुक्त व्यूह रचना जो हम अहम को दुश्चिंता से बचाती है, जो अहम को दुश्चिंता से बचाती है कहलाती है। रक्षा युक्ति, स्व बचाव, स्व प्रत्यय, स्व बचाव व्यूह रचनाएँ। तो अवचेतन से प्रयुक्त मतलब जो हमारा अचेतन मन है, अवचेतन का मतलब अचेतन से ही लिया जाता है, तो जो अचेतन मन है इसमें इसमें प्रयुक्त व्यूह रचनाएँ जो अहम जो हमारा होता है वास्तविकता वाला, इसको दुश्चिंता से बचाती है। तो साथियों इसको रक्षात्मक युक्तियां कहा जाता है या रक्षात्मक यांत्रिकता भी आप इसको कह सकते हो। प्रथम विकल्प आपके सत्ताईसवें प्रश्न में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 28 पर, अट्ठाईसवां क्वेश्चन, बुद्धि है सामर्थ्यों का एक समुच्चय है, एक अकेला और जातीय विचार है, दूसरों के अनुकरण करने की योग्यता है और एक विशिष्ट योग्यता है। तो भाई बुद्धि का मतलब किससे लिया जाएगा? एक अकेला और जातीय विचार तो नहीं होता है, दूसरों से अनुकरण करने की योग्यता ही बुद्धि नहीं कहलाती, और भी चीज़ें होती है बुद्धि में। सामर्थ्यों का एक समुच्चय सही रहेगा साथियों। सामर्थ्य मतलब जिसमें अलग अलग क्षमताएं होती है, बुद्धि उनका एक सेट है, समुच्चय है। अलग अलग जब व्यक्ति के सामने अलग अलग क्षेत्र से प्रॉब्लम आती है तो जिस क्षेत्र से संबंधित बुद्धि व्यक्ति में होती है, उस, उस जिस क्षेत्र से संबंधित समस्या है उससे संबंधित बुद्धि जागृत होकर व्यक्ति को समाधान दिला देती है। तो ये सामर्थ्यों का एक समुच्चय मानी जाएगी। विकल्प एक सही है अट्ठाईसवें क्वेश्चन में। सेकंड लास्ट मतलब उनतीसवां क्वेश्चन। एडवर्ड डी बोनो ने गिलफोर्ड के अपसारी चिंतन के संप्रत्यय को क्या नाम दिया है? पार्श्विक चिंतन, उदर्ग चिंतन, क्षैतिज चिंतन और बहुसांस्कृतिक चिंतन। तो अपसारी चिंतन का मतलब सर्जनात्मकता से लिया जाता है, नवीनता, मौलिकता इत्यादि। साथियों, गिलफोर्ड ने जो अपना सिद्धांत दिया था संक्रिया उत्पाद का सिद्धांत, उसमें जो अपसारी चिंतन है तो इसका संबंध एडवर्ड डी बोनो ने किससे बताया है? पार्श्विक चिंतन से। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न संख्या उनतीस में। अब आज का अंतिम और तीसवा क्वेश्चन देखो, पार्श्विक चिंतन का संबंध मतलब किससे है? अपसारी चिंतन से है या सर्जनात्मक चिंतन, दोनों ही एक चीज ही है। तो ओनली प्रथम विकल्प ही उनतीसवें में सही है। अंतिम और तीसवा क्वेश्चन, जिस प्रश्न पे डाउट हो कमेंट कर सकते हो। हिंदी के पेपर में मेरे हिसाब से कोई मिस्टेक नहीं है साथियों। हाँ, वो जो षडानन वाला है उसमें एक हलंत लगाना थोड़ा हो गया था, टाइपिंग मिस्टेक हुई थी, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, उसमें सुधार कर सकते हो। बाकी और किसी भी प्रश्न में कोई मिस्टेक नहीं है। तो चलिए अंतिम और तीसवा क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसवा क्वेश्चन, चिंतन की विशेषता नहीं है, यह उच्च संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू है, उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य मध्यस्थ प्रक्रिया है और ज्ञान की पहली सीढ़ी है। तो बताइएगा चिंतन की विशेषता इनमें से कौन सी नहीं है। राइट आंसर आपके रहेगा तीसवें क्वेश्चन में, चिंतन उच्च संज्ञानात्मक प्रक्रिया मानी जाती है, मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू माना जाता है, उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य मध्यस्थ प्रक्रिया है, लेकिन ज्ञान की पहली सीढ़ी साथियों चिंतन नहीं है, बल्कि ज्ञान की पहली सीढ़ी तो क्या है, संवेदना को माना जाता है। किसको माना जाता है? संवेदना को। इसलिए जो चौथा विकल्प आपके है ये चिंतन की विशेषता में नहीं आएगा। तो विकल्प नंबर आपका जो चार है ये आपका सही आंसर रहेगा प्रश्न संख्या तीस में। तो ये आज psychology का test नंबर थर्टी नाइन हमने कर लिया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जाइएगा, कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट करके जाइएगा, और डाउट वाले प्रश्न पे भी कमेंट करके जाइएगा साथियों। शाम को आपके तीन से चार के बीच में वापस पर्यावरण का टेस्ट आना ही आना है। कल इसलिए नहीं आया था क्योंकि मेगा टेस्ट कल डाला था एक सौ पचास वाला, तो इसलिए मैंने पर्यावरण का टेस्ट नहीं डाला। फिर तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में पर्यावरण वाले में। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।